सो फ्रेंड्स, आज के समय में यूट्यूब पर शॉर्ट क्रिएटर काफ़ी तादाद में बढ़ते चले जा रहे हैं। उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि भाई शॉर्ट वीडियो डालने से हमारे चैनल को अच्छी बूस्ट मिल जाती है और हम अच्छे सब्सक्राइबर गेन कर लेते हैं। और यहाँ तक कि यूट्यूब ने भी शॉर्ट वाले चैनलों को मोनेटाइज करना भी स्टार्ट कर दिया है। बट यहाँ पर जिन लोगों ने नए नए चैनल बनाए हैं उन लोगों के channel grow नहीं कर रहे हैं और उनकी वीडियोस पे एक हज़ार या सिर्फ दो हज़ार व्यूज़ आने के बाद में वीडियो बिल्कुल ही रुक जाती है। तो उन लोगों को आज मैं ऐसी तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूं जो कि उन्हें अभी के टाइम पे अपने चैनल पर कर लेनी चाहिए। इससे आपके जो है चैनल को अच्छी बूस्ट मिलेगी और आपकी जो वीडियो है एक हज़ार व्यूज पर जो रुक रही थी वो आगे भी बढ़ेगी, यानी कि उस पर और भी व्यूज इंक्रीज करेंगे। तो ऐसी तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग आज की वीडियो में बताने वाला हूँ जो तुम्हें अभी के टाइम पे अपने चैनल पर कर लेनी चाहिए अगर आपने एक शॉर्ट चैनल बनाया है तब। तो उसे एक्सप्लेन करने के लिए सिंपल मुझे आपको अपने मोबाइल से समझाना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पर अपना मोबाइल ओपन करता हूँ, सिंपल आपके पास एक चैनल आपने बना लिया, जैसे कि पता बेसिक सी बात है चैनल हर कोई बना लेता है सिंपल, बट उसमें जो इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है वो करना भूल जाता है या उसको नहीं पता या उसकी नॉलेज बिल्कुल नहीं है, इसलिए उसने खाली चैनल बनाया और वीडियो डालनी स्टार्ट कर दी भाई। तो इससे यहाँ तक क्या आपके चैनल को रीच कम मिलती है और इसलिए ही आपकी वीडियोस पे एक हज़ार व्यूज़ या सिर्फ दो हज़ार व्यूज़ आने के बाद में वीडियो रुक जाती है। तो आज मैं आपकी इन वीडियो को बूस्ट करने का थोड़ा सा सेटिंग बताने की कोशिश करूंगा। अगर अच्छी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि यहाँ पर यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक से रिलेटेड सारे टिप्स हम आपको हमेशा देते रहते हैं। तो सिंपल जैसे हम देखते हैं यहाँ पर हमारे मेरे पास एक चैनल है। पहले सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर यूट्यूब पे जाकर दिखा देता हूँ सिंपल मेरे चैनल का नाम क्या है, ठीक है। तो नॉर्मली यहाँ पर हमने चैनल बना लिया था, ये मेरा चैनल आइकन, और इस पे के बाद हम my channel पर जाएंगे तो मेरे चैनल का ओवरऑल नाम जो यहाँ पर आपको दिख रहा है अबान ब्लॉग्स के नाम से मेरा ये चैनल है। अब इसकी ऐसी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है जो मैं अपनी शॉर्ट वीडियो डालूं तो इससे मेरी वीडियो शॉर्ट वीडियो काफ़ी वायरल हो और व्यूज़ भी काफ़ी आए। सिंपल मुझे इसको कुछ नहीं करना, डायरेक्टली हमें क्रोम ब्राउजर पर जाना। अब क्रोम ब्राउजर पर जाने के बाद में हमें वाईटी स्टूडियो यानी कि यूट्यूब स्टूडियो हमें ओपन करना। कैसे करेंगे सिंपल मैं यहाँ पर आपको बता दूं। यहाँ पर सिंपल आपको यहाँ पर स्टूडियो यूट्यूब स्टूडियो आपको यहाँ पर सर्च कर लेना, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी इसको यूट्यूब स्टूडियो को सर्च कर रखा था, आपको यहाँ पर सर्च कर लेना और यहाँ से आपको लॉगिन भी कर लेना है। सिंपल मैंने इसको सर्च कर रखा है, मैं इसको क्लिक कर देता हूँ और ये मेरा क्लिक करते ही मेरा यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो गया। अब यहाँ से वीडियो के वो पार्ट स्टार्ट होता है जहाँ से आपको अपने चैनल पर इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, और ये सेटिंग इतनी इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको नहीं करते हो तो आपके भाई जीरो व्यूज रहेंगे, हमेशा एक हज़ार व्यूज रहेंगे, इससे ऊपर कभी बढ़ ही नहीं सकते। तो सिंपल सबसे पहले ये मेरा ओवरऑल चैनल है। सिंपल यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल चैनल पर जाकर यहाँ पर हमें एक आइकन मतलब एक सेटिंग वाला आइकन यहाँ पर हमारा शो होता है। सिंपल हमें सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद में जैसे हमारी सेटिंग ऑप्शन आती है उसके बाद हमें ये बहुत सारी सेटिंग है देखने के लिए, यानी कि जर्नल और चैनल अपलोड डिफॉल्ट परमिशन बहुत सारी मिलेंगे, बट इसको मैं छोटा सा करके एक बार आपको दिखा दूँ। इस तरीके का आपको एक पेज शो होगा। अब इस पेज में होता क्या है, यहाँ पर आपको एक चैनल का नाम दिख रहा है, सिंपल ये वाला, इसको आपको चैनल पे क्लिक करना है। देखो इंपॉर्टेंट है बहुत, अगर आपने नहीं समझा इस चीज़ को तो हो सकता है कि आप यूट्यूब पर कभी ग्रो नहीं कर पाओ। चैनल वाले इस आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर हम देखेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी जो है कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। जिन लोग जो लोग कंट्री सेलेक्ट नहीं करते वो उनकी कमी यही होती है कि उन पर जो है बेवजह की ऑडियंस आती है और उनके थोड़े से व्यूज आकर चैनल पर रुक जाती है। तो आपको सबसे पहले अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है, क्योंकि आप देश से हो, विदेश में आपकी वीडियो देखी जाएगी तो कोई लोग भी आपकी वीडियो नहीं देखेगा। तो सिंपल आपको यहाँ पर सेलेक्ट पर जाकर यहाँ से आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। बहुत सारे यहाँ पर देश आ जाते हैं, तो सिंपल आपकी जो इंडिया है, आप इंडिया से काम कर रहे हो तो इंडिया से, वरना आप बाहर से जहाँ से भी काम कर रहे हो वहाँ से अपनी इंपॉर्टेंट सेटिंग कर सकते हो। तो अब हमारी इंडिया है तो मैं सिंपल इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद में आपको सिंपल यहाँ पर एक कीवर्ड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। जब भी आप चैनल पे यानी कि यूट्यूब स्टूडियो के क्रोम ब्राउजर पर जाकर यहाँ से वाले वर्जन पर आओगे तो आपको यहाँ पर एक कीवर्ड का ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ पर मेरा कोई भी कीवर्ड नहीं लगा रखा है। अब कीवर्ड क्या मतलब होता है इसका मैं यहाँ पर आपको समझा दूँ। अगर आप एक बिगिनर है तो कीवर्ड वो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिससे आपका चैनल जिस फील्ड में रिच कराना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल आप ब्लॉग तरह के शॉर्ट बनाते हो, यानी कि शॉर्ट वीडियो में ब्लॉग बनाते हो, मिनी ब्लॉग जिसका नाम सुना होगा, तो आपको यहाँ पर मिनी ब्लॉग के टैग लगा लेने हैं सिंपल।
यानी।
उसके बाद अगर आप यहाँ पर फैक्ट्स बना रहे हो, यानी कि फैक्ट्स की वीडियो बना रहे हो, तो आप यहाँ पर फैक्ट्स से रिलेटिव जितने भी टैग्स अभी तक अवेलेबल हैं भाई, जितने भी आप यहाँ से ला सकते हैं 500 वर्डों में यहाँ लगभग हम टैक्स लगा सकते हैं, तो आपको वो टैक्स लगा लेने हैं। जिस भी कैटेगरी का आपका शॉर्ट चैनल है, यानी कि शॉर्ट वीडियो जिस भी कैटेगरी की आप बना रहे हो, वो सारे टैग आपको यहाँ पर लगा लेने हैं, यानी कि जिस तरीके से आपके चैनल को यहाँ से रिच मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ये काम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपको अपने यूट्यूब चैनल पर ये सेटिंग बहुत जरूरी है करनी, ठीक है। उसके बाद एक सेटिंग और बताने वाला हूँ। सिंपल यहाँ पर हम जो है चलते हैं एडवांस सेटिंग पे। तो एडवांस सेटिंग क्या चीज़ होती है, देखो एडवांस सेटिंग का मतलब है जैसे आप वीडियो डिफ़ॉल्ट करते हो, मोस्टली यूट्यूबर यही गलती करते हैं क्योंकि यहाँ पर उन्होंने कुछ भी यहाँ पर सेलेक्ट करेगा यस या नो। यहाँ पर हमारा चाइल्ड किड्स से मतलब है, यानी कि जो वीडियो आप डाल रहे हो वो आपके बच-, यानी कि बच्चों को दिखानी है कि नहीं दिखानी है। सिंपल आपको यस और नो है, बट यहाँ पर आपको I want to review this setting for every video, यानी कि ये आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है। तो ये दो सेटिंग आपको कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इसको हम जो है सेव कर लेते हैं, जो भी हमने सेटिंग करी है सेव कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जैसे हम जाएंगे तो यहाँ पर हमें एक फिल्टर का सा आइकन दिख रहा है, सिंपल इस पर हमें क्लिक करेंगे और ये भी एक ऐसी इंपॉर्टेंट सेटिंग है लास्ट की जो हमें अपने शॉर्ट चैनल पर अभी के टाइम पर करनी बहुत जरूरी है, इससे ही हमारे व्यूज इंक्रीज होंगे। तो सिंपल यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारी ये सेटिंग क्या है, यहाँ पर जैसे आपको दिखता है ना यहाँ पर एड स्क्रीन, इस पे ऐड स्क्रीन पे आपको एक अपने चैनल का एक सेटिंग लगा, यानी कि चैनल का एक ऐसा वीडियो लगाना जिससे लोगों को पता चले कि आप इस वीडियो पे किस तरीके की वीडियो डालना चाह रहे हो, यानी किस तरीके की वीडियो आप डाल रहे हो, ठीक है। ये आपको यहाँ पर लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ से थ्री डॉट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, ये वाला आइकन है, इस पर आप जैसे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सिलेक्शन का, रिमूव सिलेक्शन का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से हम ऐड सिलेक्शन पर भी जाकर क्लिक करके यहाँ से सिलेक्शन ऐड करना है। आपको कौन सा ऐड सिलेक्शन करना है, यानी कि जो आपको ये लगे कि ये मेरी मोस्ट, यानी कि जो आपको सबसे अच्छी और सबसे बेस्ट और सबसे ज़्यादा व्यूज़ लाने वाली वीडियो सबसे अच्छी लगे तो वो आपको सबसे टॉप पर रखनी है, ठीक है। जब टॉप पर रखेगी, जब भी आपका व्यूवर आपके चैनल पर आएगा उसे सबसे अच्छी वीडियो देखने के लिए मिलेगी, तब वो आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करेगा और आपकी वीडियो में इंटरेस्ट भी रखेगा। तो गाइज ये तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग मैंने आपको बताई जिससे कि आप अपने शॉर्ट वीडियो को काफी व्यूज ला सकते हो।
और अगर और।
नहीं करी है ये तीनों इंपॉर्टेंट सेटिंग आपने अपने चैनल पर, तो भाई इनको कर लो अभी के अभी, इससे ही आपके वीडियोस पर व्यूज आने स्टार्ट होंगे और आपकी शॉर्ट वीडियो जो एक हज़ार व्यूज या दो हज़ार व्यूज पर रुक रही है वो इससे आगे बढ़ने की कोशिश भी करेगी। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक से रिलेटेड सारे टिप्स हम आपको प्रोवाइड करते रहते हैं। फिलहाल चलता हूँ और एक नई वीडियो मिलता हूँ। ओके बाय, जय हिंद, जय भारत।